सभी दोस्तों को जय हिंद, वंदे मातरम। तो दोस्तों बड़ी खुशखबरी है और बड़ी जानकारी है दोस्तों, जिसका आप लोग इंतजार कर रहे थे। आरपीएफ में, रेलवे में, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स में नई भर्ती सामने निकलकर आ गई है, government of India ministry of railway. और देखिए रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड। तो जैसे दोस्तों आप लोगों को पता है कि भाई रेलवे में कोई भी भर्ती आती है तो आरआरबी नोटिफिकेशन जारी करती है। और दोस्तों इससे पहले आरपीएफ ने नोटिस देकर बता दिया था कि भाई आरआरबी ऑनलाइन अप्लाई करवाएगी, एडमिट कार्ड जारी करेगी और एग्जाम कंडक्ट करवाएगी। बाकी फिजिकल, मेडिकल, डॉक्यूमेंट ये तीनों प्रोसेस आरपीएफ कंडक्ट करवाएगी। तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं कि लंबाई क्या लगेगी, ओबीसी एससी एसटी को, रनिंग कितना होगा, फिजिकल में क्या क्या होगा, लंबी कूद, ऊंची कूद, कितने योग्यता वाले बच्चे आरपीएफ में ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, किस किस पोस्ट में भर्ती आई है। तो देखिए दोस्तों ये शॉर्ट नोटिस है जो अभी जारी किया गया है और ये आप लोगों को शॉर्ट नोटिस हमारे टेलीग्राम, इस वीडियो के नीचे टेलीग्राम है, वहां पर आपको मिल जाएगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर बताया गया application are invite from eligible candidate for the post of railway protection force RPF. समझ गए दोस्तों, special force RPSF application complete in all respect must be submitted online. तो दोस्तों इसका जो आप लोगों का जो होने वाला है एप्लीकेशन वह ऑनलाइन मोड होने वाला है। अब देख लीजिए दोस्तों आरपीएफ में देख लीजिए एक दो हजार चौबीस और देखिए सब इंस्पेक्टर में जो ओपनिंग डेट एप्लीकेशन का है पंद्रह चार दो हजार चौबीस, समझ गए, पंद्रह चार दो हजार चौबीस से ऑनलाइन अप्लाई है और चौदह पाँच दो हजार चौबीस इसका लास्ट डेट है, समझ गए दोस्तों। तो पंद्रह चार दो हजार चौबीस आरपीएफ में और सब इंस्पेक्टर में, आरपीएफ कांस्टेबल में और आरपीएफ सब इंस्पेक्टर में पंद्रह चार दो हजार चौबीस से ऑनलाइन अप्लाई शुरू होगा और चौदह पाँच दो हजार चौबीस तक चलने वाला है। अब यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों वैकेंसी की पोस्ट की संख्या कितनी है। तो यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों सब इंस्पेक्टर के लिए यहाँ पर जो है आप लोगों को पैंतीस हजार चार सौ रुपये आपको पे मिलेगा। और यहाँ पर देख लीजिए बीस से लेकर अट्ठाईस साल के बच्चे अप्लाई कर सकेंगे। यहाँ पर सब इंस्पेक्टर में पोस्ट की संख्या है यहाँ पर चार हजार सॉरी चार सौ बावन, समझिए दोस्तों पोस्ट की संख्या है यहाँ पर चार सौ बावन सब इंस्पेक्टर में। और बात करें कांस्टेबल में, समझ गए जो कांस्टेबल में 10th Pass बच्चे अप्लाई कर सकेंगे। आरपीएफ में, रेलवे में जो कांस्टेबल की भर्ती आई है उसमें 10th Pass बच्चे अप्लाई कर सकेंगे। और यहाँ पर देख लीजिए इक्कीस हजार सात सौ रुपया आपको पे है, समझ गए, इक्कीस हजार सात सौ रुपया आपको पे है और 18 से लेकर 28 साल के बच्चे अप्लाई कर सकेंगे। पोस्ट की संख्या चार हजार दो सौ आठ है। कुल यहाँ पर आरपीएफ में जो पोस्ट की संख्या आई है चार हजार छह सौ साठ, कितना? चार हजार छह सौ साठ आई है कुल पोस्ट, जिसमें चार सौ बावन सब इंस्पेक्टर का है। ग्रेजुएशन वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, बीस से लेकर अट्ठाईस साल के बच्चे अप्लाई कर सकते हैं ग्रेजुएशन वाले। और कांस्टेबल का जो पद है जिसमें दसवीं पास बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, उम्र 18 से 28 साल है। समझ गए दोस्तों, उम्र 18 से 28 साल है और चार यहाँ पर पोस्ट की संख्या चार हजार दो सौ आठ है। तो आप, आप लोगों को पता चल गया कि आरपीएफ में जो भर्ती आई है उसमें दसवीं पास बच्चे और 18 से लेकर 28 साल के बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। किसमें? तो कांस्टेबल में दसवीं पास होना चाहिए भारत के किसी भी बोर्ड से। और यहाँ पर ग्रेजुएशन जो सब इंस्पेक्टर की पद है, सब इंस्पेक्टर में पैंतीस हजार चार सौ रुपया सैलरी है और 20 से लेकर 28 साल के बच्चे अप्लाई कर सकेंगे। अब आगे चलते इस नोटिफिकेशन में देखते हैं, यहाँ पर आप लोगों का जो सिलेक्शन प्रोसेस है दोस्तों, सिलेक्शन प्रोसेस में पहले सीबीटी होगा। सीबीटी मतलब आपका यहाँ पर एग्जाम होने वाला है। इसके बाद जो बच्चे एग्जाम में क्वालिफाई होंगे उनको यहाँ पर फिजिकल होने वाला है, जो यहाँ पर फिजिकल में क्वालिफाई होंगे उनको यहाँ पर मेडिकल होने वाला है, और जो अभ्यर्थी मेडिकल में क्वालिफाई हो जाएंगे उनको फाइनल मेरिट लिस्ट में बुलाया जाएगा ट्रेनिंग के लिए। दोस्तों बता दें कि भाई एग्जाम जो है वह सीबीटी जो है, जो आपका एग्जाम है लिखित परीक्षा, वह रेलवे लेगा, आरआरबी, समझ गए। इसके बाद जो फिजिकल है पीटी पीएसटी, समझ गए, और जो आपका मेडिकल है वह आरपीएफ कंडक्ट करवाएगी। अब यहाँ पर देख लीजिए जो बताया गया है फॉर ऑल कैंडिडेट जो है आप लोगों को अमाउंट देखिए बताया गया, एग्जामिनेशन फी पाँच सौ रुपया लगेगा, और जो एससी और एसटी है, एक सर्विसमैन है और महिला कैंडिडेट है, अढ़ाई सौ रुपया आपको लगने वाला है। और आपका जो पेमेंट होगा, जो एग्जाम में बैठेंगे, यदि आप एग्जाम में फेल हो जाते हैं तो भाई आपका पेमेंट वापस कर दिया जाएगा, जो यहाँ पर बता दिया गया है। समझ गए दोस्तों, एग्जाम में आपको बैठना पड़ेगा, समझ गए। यहाँ पर देख लिए। इसके बाद यहाँ पर आते हैं दोस्तों, ये है आप लोगों का वेबसाइट। देखिए अहमदाबाद, अजमेर, बेंगलुरु, भोपाल, भुवनेश्वर, बिलासपुर, चंडीगढ़, चेन्नई, गोरखपुर, गुवाहाटी और यहाँ पर जम्मू, श्रीनगर, जो ये आप लोगों का रिक्रूटमेंट है आरआरबी का। इसके बाद यहाँ पर देख लीजिए कोलकाता है, मालदा है, मुंबई है, मुजफ्फरपुर है, पटना है, प्रयागराज है, रांची है, सिकंदराबाद है, सिलीगुड़ी है, तिरुवनंतपुरम है। समझ गए दोस्तों। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये रेलवे का रिक्रूटमेंट बोर्ड है। और देखिए यहाँ पर आरआरबी एससी एडवर्टाइजमेंट आरपीएफ एक दो हजार चौबीस, आरपीएफ दो दो हजार चौबीस, और देखिए दो तीन दो हजार चौबीस को ये नोटिस आप लोगों को रिलीज कर दिया जाएगा। तो दोस्तों दो मार्च को सूचना है कि दो मार्च को आप लोगों का फुल नोटिफिकेशन आ जाएगा, यहाँ पर देख सकते हैं। और ये देखिए रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड। तो दोस्तों अभी एक शॉर्ट नोटिस जारी किया गया है। अब इसमें बात करते हैं अप्लाई स्टार्ट। तो दोस्तों ऑनलाइन स्टार्ट है 15 अप्रैल 2024 से, लास्ट डेट अप्लाई है 14 मई 2024 से। समझ गए दोस्तों। तो देख लीजिए अप्लाई जो स्टार्ट है अप्रैल में, 15 अप्रैल से, और लास्ट डेट अप्लाई है 14 मई 2024 से। इसके बाद यहाँ पर कांस्टेबल का देख लीजिए, 4208 पोस्ट है, 10th पास बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। सब इंस्पेक्टर का यहाँ पर चार सौ बावन पोस्ट है, ग्रेजुएशन वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आप 18 से 28 साल वाले, और यहाँ पर ओबीसी को जो छूट मिला है 3 साल का, और एससी को छूट मिला है 5 साल का, दोनों में। इसके बाद सब इंस्पेक्टर वाले, ग्रेजुएशन वाले 20 से लेकर 28 साल तक अप्लाई कर सकते हैं। तो अप्लाई डेट आप लोग ध्यान से समझ लीजिए, 15 अप्रैल 2024 से इसका ऑनलाइन अप्लाई शुरू है। इसके बाद यहाँ पर आते हैं हम लोग, देख लेते हैं दोस्तों कैटेगरी, लंबाई आप लोगों को क्या रहने वाली है। काफी सारे अभ्यर्थी कमेंट करेंगे कि गुरुजी एक बार लंबाई भी बताइए कि इस पोस्ट में हम लोगों की लंबाई क्या लगी। तो दोस्तों जो स्टूडेंट यूआर और ओबीसी है, पुरुष कैंडिडेट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, महिला कैंडिडेट एक सौ संतावन सेंटीमीटर। देख लीजिए यहाँ पर यूआर और ओबीसी एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, फीमेल कैंडिडेट एक सौ संतावन सेंटीमीटर, और देखिए चेस्ट जो लगने वाला है 80 से 85, किसको, तो ओबीसी को। अब जो एससी एसटी कैंडिडेट हैं उनको 160 सेंटीमीटर लंबाई लगेगा। जो एससी एसटी कैंडिडेट हैं 160 सेंटीमीटर लंबाई लगेगा, और महिला को एक सौ बावन सेंटीमीटर और छिहत्तर पॉइंट टू से लेकर इक्यासी पॉइंट टू सेंटीमीटर आपका चेस्ट होना चाहिए। इसके बाद जो गरेवाल से है, गोख, जो गोरखा है, ये हिल एरिया से है, उनको एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर आपकी लंबाई लगने वाली है। तो दोस्तों देख लीजिए एक सौ पैंसठ और एक सौ साठ ओबीसी, एससी एसटी और अनरिजर्व कैटेगरी वाले बच्चों को एक सौ पैंसठ और एक सौ साठ लंबाई लगने वाली है। इसके बाद यहाँ पर चलते हैं, इसके बाद यहाँ पर आते हैं दोस्तों, देख लीजिए आप लोगों को फिजिकल में तो कांस्टेबल मेल के जो अभ्यर्थी हैं, जो कांस्टेबल मेल में डालेंगे 10वीं पास में, देख लीजिए पांच मिनट पैंतालीस सेकेंड में 1600 मीटर रनिंग करना पड़ेगा और महिला को 800 मीटर रनिंग करना पड़ेगा। समझ गए दोस्तों, 800 मीटर रनिंग करना पड़ेगा तीन मिनट चालीस सेकेंड में, और पुरुष अभ्यर्थी को 1600 मीटर पांच मिनट पैंतालीस सेकेंड में। लॉन्ग जंप 14 फीट करना पड़ेगा, हाई जंप 4 फीट करना पड़ेगा पुरुष कैंडिडेट को। और जो महिला कैंडिडेट है, जो महिला कैंडिडेट को 9 फीट लॉन्ग जंप और हाई जंप 3 फीट। इसके बाद देख लीजिए जो सब इंस्पेक्टर वाले हैं छह मिनट तीस सेकेंड में 1600 मीटर रन करना पड़ेगा, समझ गए। और यहाँ पर महिला कैंडिडेट को 800 मीटर 4 मिनट में रन करना पड़ेगा सब इंस्पेक्टर वाले। और जो लॉन्ग जंप वाले अभ्यर्थी हैं 12 फीट, समझ गए, सब इंस्पेक्टर वाले हाई जंप तीन फीट, तीन फीट नौ इंची पुरुष कैंडिडेट। और जो महिला कैंडिडेट है सब इंस्पेक्टर वाले 9 फीट यहाँ पर लॉन्ग जंप और 3 फीट यहाँ पर हाई जंप करना पड़ेगा। तो दोस्तों रेलवे का जो शॉर्ट नोटिस है वह जारी कर दिया गया है, आप लोगों ने देख लिया होगा, ये शॉर्ट नोटिस है रेलवे की तरफ से जारी कर दिया गया है। कुल 4660 भर्ती है और 15 अप्रैल से ऑनलाइन अप्लाई शुरू होगा। पहले एग्जाम है, एग्जाम की तैयारी में लग जाइए। आयु हम भी हमने आप लोगों को बता दिया। चैनल पर तो सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम, बेस्ट ऑफ लक।